अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो दो तीन दिन से मैं एक काम करना चाह रही थी लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल रहा था और आजकल विम्मी भी नहीं आ रही है, उसको उसके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं तो थोड़ा सा वो पढ़ाई में बिज़ी थी। तो उसने मुझसे बोला था कि मैं एक हफ़्ते के बाद आऊँगी। तो जैसा कि सर्दियों के दिन है और दिन होते हैं काफ़ी छोटे, तो दिन में तो कुछ भी काम करना पॉसिबल ही नहीं होता। तो आज मैंने सोचा कि एक काम मेरा काफ़ी दिनों से पेंडिंग पड़ा था और ये देखिए पहले शायान शायान मोबाइल में लगे हुए हैं और इनको मैंने अपना जो इनका होमवर्क था वो कंप्लीट करवा दिया था। थोड़ी देर मैं इनको लेकर बैठी थी, पढ़ाई वढ़ाई करवा दी और अब मैं फ्री थी। तो सभी को पता है कि मगरिब के बाद से जो रात का टाइम होता है वो थोड़ा सा लंबा हो जाता है। अब मैं टीवी वगैरह तो देखती नहीं हूँ, सिर्फ मुझे बिग बॉस पसंद है तो वो आएगा दस बजे। उसके पहले मैंने सोचा कि चलो मैं अपना काम निपटा लेती हूँ। आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनकी शादी की कुछ ड्रेसेस ऐसी होती हैं जो हम लोगों से इमोशनली अटैच होती हैं। तो ऐसा ही मेरे साथ भी है। मेरी शादी की कुछ ड्रेसें हैं जो मैं बहुत खुशी खुशी अपने लिए लेकर आई थी और अब मैं उन्हें नहीं पहन पा रही क्योंकि उस टाइम पर तो मैं पतली थी और अब हो गई हूँ थोड़ी सी मोटी। तो वो ड्रेस जो है वो साइड से टाइट होने लगी और अंदर इतना मार्जिन भी नहीं है कि मैं उसे खोल कर सही कर लूँ। तो मैंने सोचा कि चलो मैं इसे reuse करती हूँ और अपना दिमाग का इस्तेमाल मैंने किया है और अपने हाथ से ही मैं इस ड्रेस को बनाऊँगी। तो मैंने सोचा कि आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको लगता होगा कि उनकी कुछ ड्रेसें हैं जिन्हें हम नहीं हटाना चाहते और उन्हें हम कैसे पहने और बहुत पसंद होती हैं वो ड्रेस। तो शायद आप लोगों को इस वीडियो से कुछ आइडिया मिल जाए। तो बस आज मैं अपनी एक ड्रेस को reuse करूंगी और अभी टाइम है मेरे पास, तो मैंने सोचा कि चलिए मैं आप लोगों के साथ इसे शेयर करती हूँ। तो व्लॉग में बने रहिए। हाँ जी, तो ये है मेरी शादी की कमीज़ और ये मेरी फेवरेट ड्रेसेस में से एक है क्योंकि मैंने अपनी शादी की जो भी ड्रेसेस थी वो ख़ुद ही ली थी और सब मेरी ही चॉइस की थी क्योंकि मैं ड्रेस के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती, मुझे अपनी ही चॉइस पर कॉन्फिडेंस है। तो ये जो ड्रेस है इसको मैंने बस दो ही तीन बार पहना होगा और उस वक्त मैं पतली थी तो ये ड्रेस अब काफ़ी मतलब मेरे ऊपर अच्छी लगती थी और ये शॉर्ट में भी थी और अब मैं थोड़ी सी मोटी हो गई हूँ, इसमें मार्जिन भी नहीं है कि मैं इसे लूज़ कर सकूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि लो मैं इसको reuse करती हूँ। तो इस कलर का कपड़ा तो मुझे मिला नहीं था, तो मैंने इसको कंट्रास्ट लुक देने के लिए मैंने ये ब्लू कलर का कपड़ा लिया है और ये प्लेन सिल्क है, तो ये इस पर अच्छा लग रहा था। तो मैं इसको इसकी कलियाँ बनाकर इसमें डालूँगी। तो सबसे पहले मैं स्लीव्स खोल लूँगी। तो ये देखिए स्लीव मैंने खोल ली और आर्म होल से मैंने सीधा कपड़ा कट कर दिया है, जो फिटिंग का घुमा था उसको मैंने हटा दिया है और यहीं से ही बस मैं कलियां डालूंगी। तो कलियों के लिए भी देखिए मैंने कपड़ा बिछा दिया था और चेस्ट से एक इंच लूज़ लिया है। तो कली शेप में मैं चार कलियां काट लूँगी, दो आगे और दो पीछे की। तो ये मैंने निशान लगा लिया है और मैं जल्दी से अपनी कलियों को कट कर लेती हूँ।
ये देखिए मैंने चारों कलियों को जोड़ लिया है, दो आगे दो पीछे, और इसकी लंबाई बढ़ाने के लिए भी मैंने कपड़ा अलग से रखा हुआ है कट करके, तो मैं उसे भी जल्दी से जोड़ लेती हूँ। और ये देखिए नीचे का भी कपड़ा मैंने जोड़ लिया है, तो ये पूरी जो फिटिंग थी इसकी रेडी हो गई। और ये दो तरीके की लेस है, एक थोड़ा सा चौड़ी है एक पतली है। तो चौड़ी वाली मैं येलो का जो साइड वाला ये पोर्शन इस पर लगाऊंगी और जो पतली वाली है ये मैं बिल्कुल किनारे से लगाऊंगी जहाँ से मेरी स्लिट ओपन होगी। तो पूरी साइड पर हम इन दोनों लेसों को भी जड़ देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। सो ये देखिए मेरी कमीज़ का फाइनल लुक। ये तो पहले ये जो कमीज़ थी ये किसी और तरीके से बनी हुई थी और अब मैंने अपना दिमाग लगाकर इसे reuse कर लिया है। तो ये देखिए पहले जो स्लीव थी उसकी वो येलो ही थी और स्लीव पर यहाँ पर मार्जिन नहीं था, और ये चीज़ क्योंकि मैंने लूज़ की है तो फिर मैंने वो वाली स्लीव हटा दी और मैंने ये ब्लू कलर की स्लीव्स लगा दी और उसमें ये दो, दो लाइन मैंने लेस की लगा दी। और ये लेस देखिए मिरर पर है, तो जो चौड़ी लेस थी वो मैंने यहाँ पर दी थी और ये देखिए पूरे साइड में यहाँ से मैंने मिरर वाली लेस दी है जो कि ऑल राउंड मैंने दी है। तो ये है मेरी पूरी कमीज़ का फाइनल लुक। तो ये सूट मेरा पहले कैसा था आप लोगों ने देखा और अब ये कैसा है आप लोगों ने देखा। अच्छा मैं एक बार इसको ट्राई करके दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए मैंने अपने से ही लिया है अपना ये पोज। तो ये है इसका फाइनल लुक। सही से मैं बना नहीं पा रही हूँ और काफ़ी दूर से नज़र आ रहा है। अगर हुआ तो अभी मैं आप लोगों को फ्रंट कैमरे से लेकर दिखाऊंगी। और ये अभी मैंने कर लिया है इसको लूज़ फिटिंग। पहले ये था एकदम फिटिंग का सूट, लेकिन मुझे अब अच्छे नहीं लगते, सो मैंने लूज़ फिटिंग का बनाया है। सो ये है मेरी ड्रेस और जितना हो सका था मैं बना पाई हूँ। अगर विम्मी आती तो मैं ज़रूर आप लोगों को इसका सही से लुक दिखाती। और पहले ये टाइट था, अब मैंने बनाया है लूज़ फिटिंग क्योंकि थोड़ा सा कंफर्टेबल लगे। और आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि ये कलर कॉम्बिनेशन आप लोगों को कैसा लगा और मेरा ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। क्या करना है आप लोगों को, लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब। तो अब मैं चलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, इंशाल्लाह आप लोगों से फिर मिलूंगी। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।